हेलो और वल्कम तो माई चैनल टरी एंड वर्शो और आज आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आए हैं हम जहां पे हम अन्बॉक्स करेंगे यह हेविल्स का ओईल फिल्ड हीटर इस हीटर का मॉडल नंबर है ओएफार 13 फिन और यह 2900 वाट्स का है यह हीटर मेक शूर करता है कि जब आप इसे यूज करो तो आपकी रूम में ऑक्सिजन के ना हो जैसा कि आप बॉटम लेफ्ट हैंड साइड पे देख सकते हो यह हीटर दो साल की वारेंटी के साथ आता है और इसमें तीन पावर सेटिंग्स होती है 1500 वाट्स तो आप इस हीट आप हीटर प्लस फैन चला सकते हो यह एक ड्वेल टेक्नोलजी बेस्ट हीटर है पीटी सी विट ओएफार जिसका मतलब है कि आप चाहो तुझसे विशे एज़ फैन हीटर भी यूज कर सकते हो बड़ आप इसको एज़ ऑईल बेस्ट ही यूज करो क्योंकि वो आपकी हेल् अब इसे अन्बॉक्स करते हैं और असेंबल करते हैं और देखते हैं कि यह हीटर कैसा है दिखने में तो हमने अपना हीटर अनुच कर लिया है काफी महनत लगी इसको अन्पक और करने में जैसा कि देख पार है कि शानदर पैकिंग में यह आया था एक्रोंक्रोंटली 18 kg का ये heater है तो आपको किसी की help लगेगी इसको बाहर निकालने में box से तो I would recommend कि आप किसी की help ले ले बॉक्स में आपको heater मिला है, heater के wheels मिले है जो कि हम कुछ ही दिर में assemble करेंगे और साथ में एक manual booklet मिली है कि इसको कैसे assemble और use करना है तो चलिए अब इसे फटा फट से assemble करते हैं, इसे assemble करना बहुत ही असान है, जादा कुछ करदा नहीं है बस nut को bolt से कसना है bolt भी हाथ से ही कसे जाएंगे बट मैं एक चीज़ recommend करूँगा जिससे कि आप इसे बड़े आराम से assemble कर लोगे, basically assemble में कुछ है नहीं, wheel कसने है नीचे base पे, तो सबसे पहले तो heater को आप किसी उची चीज़ पे रख ले जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैंने एक छोटी सी लगडी के table पे रखा है, जिससे कि heater के base में मुझे space मिल गया है, wheels को fit करने के लिए और उसके बाद मेरे को सिफ nut and bolt कसने थे, तो बहुती असान तरीका है, I hope you will be able to do it without any issue, finally हमारी assembly complete हो गई है, और हमने heater को standing position पे रख लिया है overall देखने में ये बहुती खूबसुरत लग रहा है, और बहुती बहतरी इसके built लग रही है, जो product में material यूज हुआ है, वो काफी अच्छी quality में यूज हुआ है देखने से ही समझा रहा है कि Hewells जैसा एक बड़ा brand है, उसने एक बहुती सुन्दर heater बनाया है मैंने ये heater, 13 fin के option में लिया है, इसमें दो और option आते हैं, 9 fin और 11 fin depending on your room size you could go for 9 fin और 11 fin, तीनों heater के pricing में भी ज़्यादा difference नहीं है एक से तेर हजार रुपे का difference है मैंने ये heater Amazon sale में लिया था, और मुझे बहुती अच्छी deal मिली थी, जिसमें ये 13 fin का heater मुझे सिर्फ 9500 में मिला है, after all the discount, so अब इसके features and functionality के बारे में बात करते हैं, so सामने से भी देखने पर ये heater बहुती खुबसूरत लग रहा है, सामने की तरफ ये red power light है और उसके नीचे तीन power setting है, low, medium high, so ये function basically ये decide करता है, कि एक time में 13 fin में से कितने fins काम करेंगे, उसके नीचे ये दूसरा knob है, जो कि आप जादा या कम कर सकते हो, max to minimum है, इससे आप heater का thermostat set करोगे basically उपर जो आपने choose किया था, कि कितने fins heat होने है, वो कितने जल्दी heat हो, वो decide करते हो आप नीचे की knob से, अब next उसके नीचे ये on off button है, basically इससे heater on off नहीं होता है, बलकि ये fan जो नीचे दिया है, वो on या off होता है तो याद रहे, on off button से, OFR fan on off होता है, ना कि आपका heater heater आपका बीच वाले thermostat knobs ही on off होगा जो कि minimum and maximum वाला button है, finally ये नीचे की तरफ जो space दी है, इसमें आप अपनी cable manage कर सकते हो, और सामने की तरफ जो hole है इसमें इसमें आप वो plug fix कर सकते हो यहाँ पे जो vent दिया हुआ है, ये आपका ओफर fan है, जिसमें से air बाहर की तरफ गरम हवा ब्लो करती है, तो अब वीडियो खतम करने से पहले, मैं आपको इस heater का पूरा view दिखा देता हूँ, जिससे कि आप decide कर पाओ, कि ये heater आपको लेना है या नहीं अपने घर के लिए मेरी recommendation यही रहेगी, कि ये heater आप जरूर देखे और जरूर चूज करे, काफी अच्छा heater है ये, आपको healthy रखेगा, safe रखेगा, overheat नहीं होता all in all, बहुती must heater है तो आज के वीडियो में वस इतना ही प्लीस, like my video and subscribe to my channel, I would really appreciate it thank you for watching this video, be safe and see you until next time प्लीस, like my channel, I would really appreciate it